मसीह में सभी भाई बहनों को जय मसीह की। आज जिस वचन का हम अध्ययन करने जा रहे हैं वो वचन रोमियो चैप्टर सेवन वर्स फिफ्टीन से लिया गया है। जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वह नहीं करता, परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में भाई बहनों, ये वचन हमें बताता है कि जब यीशु सामरी महिला के साथ बात कर रहा था, उस समय उस सामरी महिला को एहसास हुआ कि वो मसीह के सामने खड़ी हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सामरी महिला को ये अंदाजा नहीं था जिससे वो बात कर रही है, वह केवल अंधेरे में अपना जीवन बिता रही थी, वह पाप में अपना जीवन बिता रही थी। हालेलुया। वह कौन सी त्रासदी है जिसे सृष्टिकर्ता ने अपने बनाए लोगों के बीच होना चाहिए और उसकी पहचान अज्ञात बनाई हुई है। हालेलुया। हमारे प्रभु ने सामरी की यात्रा तब की कि ताकि वो एक खोई हुई आत्मा को छुड़ा सके और सामरी औरत को पाप में आत्मा से मुक्ति दिला सके। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इस वचन को और समझने के लिए हम लूका चैप्टर 19 वर्स 1 टू 9 को पढ़ते हैं। जक्कई, जक्कई जो एक चुंगी लेने वाला, कर लेने वाला व्यक्ति था, जब परमेश्वर वहां पर पहुंचे तब परमेश्वर जक्कई को इधर उधर ढूंढने लगे, पर जक्कई जो एक कद का बहुत छोटा होने के कारण वो पेड़ पर चढ़ा हुआ था, तब परमेश्वर ने उसे कहा, जक्कई पेड़ से नीचे उतरा, आज मैं तेरे घर पर आऊंगा। जब सब लोग कुड़कुड़ाने लगे और बातें करने लगे कि वो पिता परमेश्वर जो प्रभु है वो एक पापी मनुष्य के घर या घर पर जा रहा है। जब पिता परमेश्वर धन एक धनी व्यक्ति जक्कई के घर पहुंचे, जब जक्कई प्रभु यीशु के संपर्क में आया तो उसका पुराना जीवन नए जीवन में बदल गया। उन्होंने अपने पापों के प्रति पश्चाताप किया। जक्कई ने प्रभु से कहा, देखिए मैं अपनी आधी संपत्ति गरीबों को दे देता हूँ और मैंने जिन लोगों के साथ किसी बात में बेईमानी की है उन्हें चौगुना लौटा दूंगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रभु ने उसके सारे पाप क्षमा कर दिए और उससे कहा, आज इस घर में मुक्ति का आगमन हुआ है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में भाई बहनों, यदि हम भी हर पाप से मुक्ति पाना चाहते हैं, हम भी अपने जीवन में जीवन के पापों से मुक्त होना चाहते हैं, तो आप ईश्वर की महिमा और सामर्थ्य को देखना चाहते हैं और उद्धार पाना चाहते हैं, तब अपने आचरण को परखना बहुत आवश्यक है। यदि मैं वही करता हूँ जिसे मैं नहीं चाहता, तो करता मैं नहीं हूँ, बल्कि करता है मुझ में निवास करने वाला पाप। हालेलुया।
प्रभु यीशु ने कहा, जो पौधा मेरे स्वर्ग पिता ने नहीं लगाया है वह उखाड़ा जाएगा। जो पिता परमेश्वर ने हमारे जीवन में पौधे नहीं लगाए हैं वह सब पाप हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में भाई बहनों, जब हम अपने आचरण और जीवन को परखते हैं तो हम पाते हैं कि हमारे जीवन में बहुत सारे पौधे, पाप के पौधों ने हमें जकड़ा हुआ है। इस सारे पाप के पौधों को जब मैंने एक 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 करके अपने जीवन से बाहर फेंका और अपने जीवन को नवीकरण किया, तब मैंने अपने ही जीवन में परिवर्तन के महान चमत्कार को देखा। जैसे कि यीशु ने लोगों से कहा, अपने अपने आप को पवित्र बनाए रखो, क्योंकि कल परमेश्वर तुम्हारे सामने चमत्कार करेगा। हालेलुया पिता परमेश्वर, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में भाई बहनों, जैसे जैसे हम अपनी बुराइयों को एक एक करके अपने जीवन से निकाल फेंकते हैं, वैसे ही परमेश्वर एक एक वचनों से हमारे जीवन को भर देते हैं, हमारी आत्मा को भर देते हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया पिता परमेश्वर। मसीह में भाई बहनों, ये सब वचन हमें बताते हैं क्या आप, आप ईश्वर की महिमा और सामर्थ्य को अनुभव करना चाहते हैं, ईश्वर के आशीर्वाद को प्राप्त करना चाहते हैं, ईश्वर के प्रेम में बने रहना चाहते हैं, क्या आप मुक्ति को प्राप्त करना चाहते हैं? तो आप सबको अपने जीवन में जितनी भी बुराइयां हैं, जितने भी बुराइयों के पौधे हैं, उन्हें जड़ सहित उखाड़ फेंकना है। हालेलुया पिता परमेश्वर। इस वचन का वचन को हम इस तरह समझते हैं कि two Corinthian chapter five verse seventeen का वचन हमें बताता है, यदि कोई मसीह के साथ एक हो गया है तो वह नई सृष्टि बन गया है, पुरानी बातें समाप्त हो गई और सब कुछ नया हो गया। हालेलुया पिता परमेश्वर, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में भाई बहनों, हमारा जीवन हर पाप से मुक्त होना चाहिए, हमारी आत्मा पाप से मुक्त होना चाहिए। पिता परमेश्वर हमारे सब पापों पापों से हमें मुक्त करें। हालेलुया पिता परमेश्वर, प्रेज द लॉर्ड पिता परमेश्वर। हम प्रभु के वचनों को सुनते हैं और पवित्र आत्मा के द्वारा नया बल प्राप्त करते हैं। हमारे जीवन की सारी पुरानी बातें, हमारे पाप हमारे जीवन में समाप्त हो जाते हैं। जिस तरह अभी हमने वचन पढ़ा कि हमारा जीवन नई सृष्टि बन जाता है, हमारे जीवन में सब कुछ नया हो जाता है और पिता परमेश्वर हमारे सब पापों को क्षमा कर देते हैं। जिस तरह उन्होंने सामरी की महिला की महिलाओं के पापों को और जक्कई के पापों को माफ़ किया, उसी तरह पिता परमेश्वर हमारे भी सब पापों को माफ़ करे और हमें हर पाप से मुक्त करे। हालेलुया, आमीन। मसीह में भाई बहनों, अब हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे। हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर।
सुबह से लेकर शाम तक पिता परमेश्वर आपने हमारी रक्षा की पिता परमेश्वर, हमें हर वायरस से बचाए रखा पिता परमेश्वर, हर दुख तकलीफ से बचाए रखा पिता परमेश्वर, उसके लिए धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। परिवार और आस पड़ोस के सब लोग अपने जीवन में सुरक्षित हैं पिता परमेश्वर, उसके लिए धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। Praise the Lord, praise the Lord. पिता परमेश्वर की महिमा हो, पिता परमेश्वर को स्तुति और आराधना होवे। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद के साथ पिता परमेश्वर के सामने आते हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर जितने भी हम इससे हमें सुनते हैं पिता परमेश्वर, हमारे साथ प्रार्थना में जुड़े हैं, उन सभी घरों को पिता परमेश्वर के सामर्थ्य भरे हाथों में सौंप देते हैं। उन घरों के लिए आशीषें बरकतें मांगते हैं पिता परमेश्वर। हमारा प्रभु बरकतें और आशीषें देने वाला पिता परमेश्वर है। हे पिता परमेश्वर, इस समय जो भी हमारे साथ प्रार्थना कर रहा है पिता परमेश्वर, उनके घर में दुख तकलीफ परेशानी है पिता परमेश्वर, बीमारी है पिता परमेश्वर, तो उनकी सारी परेशानियां, दुख, बीमारी, तकलीफ अभी इसी समय पिता परमेश्वर के नाम से दूर होने पाए। हालेलुया पिता परमेश्वर, ये प्रार्थना है हमारी पिता परमेश्वर से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, मैं उन लोगों को आपके चरणों में लेकर आती हूँ पिता परमेश्वर, जो इस समय बीमार हैं पिता परमेश्वर, उन्हें तेरे नाम से चंगाई मिले पिता परमेश्वर, वो तेरे नाम से चंगे होने पाए पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर, ये प्रार्थना करते हैं हम पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, हमें हर पाप से मुक्त कर पिता परमेश्वर, हर अपराध हमारा क्षमा कर पिता परमेश्वर, अपने रक्त से हमें शुद्ध कर पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ बच्चों के लिए पिता परमेश्वर, बच्चों को पिता परमेश्वर हमेशा सुरक्षित रखना, अपने बल और आत्मा से भर देना पिता परमेश्वर, पढ़ाई लिखाई में उनकी मदद करना पिता परमेश्वर, और पिता परमेश्वर उन पर हमेशा अपनी चंगाई भरा हाथ रखना और हर वायरस से उन्हें बचाए रखना पिता परमेश्वर, हर दुष्ट प्रभावों से दूर रखना पिता परमेश्वर, उन पर हमेशा अपना सामर्थ्य भरा हाथ रखना पिता परमेश्वर और उन्हें संभाले रखना पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं उन सब भाई बहनों के लिए, बुजुर्गों के लिए पिता परमेश्वर, युवकों के लिए पिता परमेश्वर, या अपने जीवन में आपके वचनों के अनुसार अपने जीवन को चलाए पिता परमेश्वर, आपके आज्ञा के अनुसार अपने जीवन को चलाए पिता परमेश्वर, और निरंतर आपको हर उपकार के लिए धन्यवाद करते रहें। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर उन लोगों के लिए पिता परमेश्वर, पिता परमेश्वर जो इस समय बहुत ज़्यादा अपने भविष्य को लेकर पिता परमेश्वर चिंतित हैं, पिता परमेश्वर पर अपना भरोसा रखिए, पिता परमेश्वर के वचनों पर अपना भरोसा रखिए, क्योंकि सारे अधिकार पिता परमेश्वर के पास हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर, भविष्य भूतकाल सब अधिकार पिता परमेश्वर के पास है। हमारा भविष्य बनाने का अधिकार भी पिता परमेश्वर के पास है। हालेलुया पिता परमेश्वर, हमें अपना पूरा भविष्य पिता परमेश्वर के हाथों में सौंप देना है और हमेशा उस पर भरोसा रखना है और अपनी पूरी दृष्टि पिता परमेश्वर की और तरफ तरफ लगाए रखनी है। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर उन लोगों के लिए जो इस समय कोरोना वायरस से ग्रस्त हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर वो सब अपने जीवन में पिता परमेश्वर अपने स्वस्थ होने पाए पिता परमेश्वर। इस वायरस से उनकी रक्षा कर पिता परमेश्वर, जल्द से जल्द वो लोग इस बीमारी से बाहर आने पाए पिता परमेश्वर, अपने अपने घरों को वापस लौटने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सबकी ज़रूरतों को पूरा करना पिता परमेश्वर, सब पर अपनी आशीष और महिमा रखना पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर कोई भी शैतान की शक्ति किसी भी आ, किसी को भी भरमाने न पाए पिता परमेश्वर। हर शैतान पर पिता परमेश्वर का अधिकार है। मेरा पिता परमेश्वर सबसे बड़ा है, प्रभुओं का प्रभु, राजाओं का राजा है पिता परमेश्वर, सबसे ऊंचे में विराजमान है। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर की हम स्तुति करते हैं, आराधना करते हैं और निरंतर प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर से। यह हम प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर मैं उन लोगों को पिता परमेश्वर आपके चरणों में लाती हूँ पिता परमेश्वर, जिन्होंने पिता परमेश्वर अपने अपने बिजनेस खो दिए पिता परमेश्वर, अपनी नौकरियां खो चुके हैं पिता परमेश्वर। उन लोगों पर पिता परमेश्वर अपना सामर्थ भरा हाथ रख पिता परमेश्वर, उनकी सब घटियां पूरी कर पिता परमेश्वर। मेरे पिता परमेश्वर उन्हें अपने समर्थ भरे हाथों में ले ले पिता परमेश्वर, उन्हें संभाल कर रख पिता परमेश्वर, उनकी हर तरफ से रक्षा कर पिता परमेश्वर, उनके लिए नए नए रास्ते खुलने पाए पिता परमेश्वर, उन्हें डिवाइन हेल्पर मिलने पाए पिता परमेश्वर, उनकी सब घटियां पूरी होने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। जितने भी पिता परमेश्वर रात के समय पिता परमेश्वर हमारे साथ प्रार्थना में सहभागी हुए हैं पिता परमेश्वर, उन सब के लिए आशीष और बरकतें मांगते हैं पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के नाम से। जो पिता परमेश्वर पर विश्वास करते हैं और विश्वास के साथ प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर हमारी प्रार्थना को सुनते हैं। धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर के। पिता परमेश्वर सबको शांति की आत्मा से भरे, सबके घरों में शांति पिता शांति आए पिता परमेश्वर, सबको सुरक्षित रखे। और पिता परमेश्वर इस रात में पिता परमेश्वर इस रात में भी पिता परमेश्वर सब पर अपना आशीष भरा हाथ रख, चंगाई भरा हाथ रख पिता परमेश्वर, सबको संभाले रख पिता परमेश्वर, सबके परिवार एक होने पाए पिता परमेश्वर, सब घरों की लड़ाई झगड़े मन मुटाव तेरे नाम से दूर होने पाए पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर, दया कर, दया कर, अपनी आशीष और महिमा डाल पिता परमेश्वर, अपनी महिमा दे पिता परमेश्वर, अपने आशीर्वादों से भर दे पिता परमेश्वर।
पिता परमेश्वर, हमें हर हर पाप और हर अपराध से मुक्त कर पिता परमेश्वर। पिता परमे प्रभु यीशु का लहू हमें हर प्रकार के अपराध से शुद्ध करता है। पापों की क्षमा दे पिता परमेश्वर। अपने अपने लहू से हमें हर हर पाप से मुक्त कर पिता परमेश्वर। हर पाप से मुक्त कर पिता परमेश्वर। यीशु ने अपने लहू से हमारे पापों से मुक्त किया है पिता परमेश्वर। इसी तरह पिता परमेश्वर आप हमें हर व्यभिचार, हर पाप से दूर रखें पिता परमेश्वर, और हर तरफ से हमारी रक्षा करें पिता परमेश्वर। हम अपने अपने परमेश्वर के वचनों के अनुसार अपना जीवन चलाएं, उसके वचनों का मनन करें, उसकी तरफ अपनी हमेशा दृष्टि लगाए रखें और पिता परमेश्वर हम पर अपना सामर्थ्य भरा, अनुग्रह भरा हाथ रखें। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर प्रार्थनाएं सुनने के लिए पिता परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर प्रार्थना सुनने के लिए पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना हम करते हैं पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। आमीन, आमीन, आमीन।